तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक और नए मुकाबले में। दोस्तों प्ले ऑफ का समीकरण अभी भी जूझता हुआ और फाइनली क्लियर हो चुका कि आखिरकार कौन कौन सी टीमें प्ले ऑफ में पहुँचने वाली हैं। दोस्तों, हम पूरा यहाँ पे आपको डिटेल में बताएँगे। तो चलिए आपको बताते हैं दोस्तों कि कौन कौन सी टीमें क्या पहुँच गई हैं और नहीं पहुँची हैं दोस्तों। तो आप लोगों को पूरा डिटेल में समझाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग को, को क्या करना है, सिर्फ़ एक ही काम करना है, सिर्फ़ वीडियो को लाइक कर देना है और प्ले आपका समीकरण आपको देखने को मिलेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप लोग नए हैं दोस्तों। तो यहाँ पे प्ले आपके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं, हम यहाँ पे आपके लिए प्ले आपके लिए बताए हैं बहुत सारा चीजें यहाँ पे। और चलिए हम आपको बताते हैं कि कौन कौन सी टीम। देखिए यहाँ पे गुजरात टाइटंस सबसे ऊपर पॉइंट टेबल में है, गुजरात टाइटंस। दूसरे नंबर पर चेन्नई सुपर किंग्स है, तीसरे नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स है, चौथे नंबर पर मुंबई इंडियंस है और पाँचवें नंबर पर यहाँ पे अभी, क्योंकि अभी करंट टाइम में मैच चल रहा है लाइव, तो आरसीबी अभी नीचे है क्योंकि मुंबई इंडियंस जीत चुकी है और जीतने के बाद मुंबई इंडियंस यहाँ पे ऊपर आ चुकी है चौथे नंबर पर। पाँचवें नंबर पर है आपकी आरसीबी। अगर आरसीबी मैच जीत जाती है, आरसीबी अगर मैच जीत जाएगी, देखिए यहाँ पे आरसीबी अभी पाँचवें नंबर पर है, आरसीबी ने तेरह मैच खेले, अगर आज जीतेगी तो ये आरसीबी प्ले ऑफ के लिए फाइनल हो जाएगी, मगर अभी इस समय आरसीबी फाइनल नहीं है क्योंकि अभी एक सौ सत्तानवे रन आरसीबी ने टारगेट दिया है गुजरात टाइटंस को। दिखाते हैं आपको लाइव मैच में क्या कंडीशन है। देखिए यहाँ पे आरसीबी की तरफ से यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग एक सौ सत्तानवे रनों का अन्य टारगेट दिया है आरसीबी ने और यहाँ पे गुजरात टाइटंस करंट टाइम में बैटिंग करने वाली है। तो देखना होगा क्या गुजरात टाइटंस आरसीबी को हरा पाएगी। अगर आरसीबी को गुजरात टाइटंस हरा देती है तो प्लेऑफ में मुंबई इंडियंस जाना तय हो गया। अगर मुंबई इंडियंस आ, मतलब जीती है, अगर आरसीबी जीत जाएगी तो आरसीबी जाएगी, फिर मुंबई इंडियंस नहीं जाएगी। उसका क्या रीजन है वो भी आपको मैं समझाने की कोशिश करूँगा दोस्तों। कि, कि देखिए विराट कोहली ने फिर से बैक टू बैक शतक मार दिया, एक सौ एक रन का शतक मार दिया, बहुत जबरदस्त तूफानी पारी खेली आरसीबी की तरफ से। ग्लेन मैक्सवेल और फाफ डुप्लेसिस कुछ खास नहीं कर पाए, फाफ डुप्लेसिस अट्ठाईस अट्ठाईस रन बना करके पवेलियन चले गए हैं। विराट कोहली के ऊपर पूरा दरोमदार आ चुका है और उन्होंने इस प्रेशर में शतक मार दिया। क्या कमबैक किया है विराट कोहली, किंग कोहली, बहुत ही जबरदस्त प्रदर्शन। दोस्तों आप लोगों को हम पहले समझाते हैं यहाँ पर किस प्रकार से रन रेट है। देखिए गुजरात टाइटंस ने यहाँ पे तेरह मैच खेले हैं, तेरह में नौ जीते, कितने जीते? नौ जीते। और दोस्तों बात करते हैं हारे कितने, तो चार मैच गुजरात टाइटंस हारे। गुजरात टाइटंस का रन रेट की बात करें तो रन रेट दोस्तों प्लस ज़ीरो दशमलव आठ सौ पैंतीस के रन रेट पर गुजरात टाइटंस पॉइंट टेबल पे टॉप पे बैठी हुई है। वहीं इनके 18 अंक पूरे हो चुके हैं गुजरात टाइटंस के। अगली बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग है, जिसके कप्तान महेंद्र सिंह धोनी है और इन्होंने चौदह मैच खेले हैं, आठ हारे हैं, आठ मैच महेंद्र सिंह धोनी हारे हैं, पाँच मैच सॉरी, आठ जीते हुए, पाँच हारे हुए हैं चेन्नई सुपर किंग के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी। और चेन्नई का रन रेट दोस्तों देख सकते हैं, प्लस में ज़ीरो दशमलव छह सौ बावन का रन रेट है, सत्रह अंक के साथ ये दूसरे नंबर point table में बैठे हुए हैं। और वही बात करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स की दोस्तों, लखनऊ सुपर जायंट्स का चौदह मैच खेल चुकी है और आठ हार चुकी है मैच, आठ जीते हुए मैच है। दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स की बात करते हैं, लखनऊ सुपर जायंट्स चौदह मैच खेली हुई है, जिसमें से आठ जीत चुकी है और पाँच हारी हुई है लखनऊ सुपर जायंट्स, जिसके कप्तान है हार्दिक पांड्या के भाई क्रुणाल पांड्या, क्योंकि राहुल जब से चोटिल हो गए के राहुल, उसके बाद कप्तानी कर रहे हैं क्रुणाल पांड्या। इनका रन रेट है दोस्तों प्लस में ज़ीरो दशमलव दो सौ चौरासी का रन रेट है, सत्रह अंक के साथ तीसरे नंबर पर ये पहुँच चुके हैं point table में। दोस्तों वहीं मुंबई इंडियंस की बात करते हैं तो मुंबई इंडियंस का यहाँ पे देख सकते हैं कि मुंबई इंडियंस का यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं आठ मैच जीती हुई है, चौदह में से छह हारी हुई है, तो इसका माइनस में रन रेट चल रहा है माइनस ज़ीरो दशमलव ज़ीरो चवालीस का रन रेट है, सोलह अंक के साथ। यहाँ पे देख सकते हैं कितने सोलह अंक के साथ दोस्तों ये बैठी हुई है आपको चौथे अंक पर। अभी आरसीबी का मैच चल रहा है, आरसीबी की रन रेट की बात कर लेते हैं। आरसीबी के दोस्तों यहाँ पे तेरह मैच खेल चुकी है, अभी चौदहवां लाइव चल रहा है और एक सौ सत्तानवे का टारगेट देते वो तो आपको पता ही है। और यहाँ पे देख सकते हैं सात मैच की जीती हुई है, छह यहाँ पे हारी हुई है। और ये इनका रन रेट थोड़ा मुंबई से ज्यादा है क्योंकि ये प्लस में है ज़ीरो दशमलव एक सौ अस्सी का और चौदह अंक है। अगर आज मैच जीत गए तो इसके सोलह अंक हो जाएँगे और रन रेट भी प्लस में रहेगा तो मुंबई इंडियंस से मुंबई इंडियंस नहीं जाएगी प्ले ऑफ में, आरसीबी ही जाएगी। तो आप लोग दोस्तों दुआ करिए कि आरसीबी की टीम वहाँ पे फाइनल प्ले ऑफ में पहुँच जाए। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो आ, सबसे ज्यादा रन किसने बनाए हैं, कौन से खिलाड़ी विकेट लिए हुए हैं, वो सभी चीजों के बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फाफ डुप्लेसिस ने 730 रन बना लिए अभी लाइव करंट टाइम में 28 रन जोड़ करके, और यशस्वी जायसवाल की अभी प्रेजेंट टाइम में बैटिंग बाकी है तो उनके 625 हैं और जितना स्कोर करेंगे वो भी अभी आएँगे। विराट कोहली के छह सौ उनतालीस रन हो चुके हैं, 101 रन ये जोड़ने पर जो अभी करंट में दूसरा शतक मार दिया है। और यशस्वी जायसवाल यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बनाए हुए 625, शुभमन गिल की बैटिंग बाकी है। दोस्तों चलिए हम इसमें दिखाते हैं सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं राशिद खान ने 24 विकेट, मोहम्मद शमी दोनों गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं और मोहम्मद शमी दूसरे नंबर पर हैं। और युजवेंद्र चहल इक्कीस विकेट, तुषार देशपांडे जो कि चेन्नई सुपर किंग के खिलाड़ी 20 विकेट लिए हुए हैं। चलिए आइए दिखाते हैं एक बार पूरा यहाँ पे पूरा डिटेल में बताते हैं आप लोगों को दोस्तों, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। फाफ डुप्लेसिस यहाँ पे तेरह मैच खेले जिसमें अट्ठावन की ओर से सात सौ दो रन, मतलब कि यहाँ पे सात सौ तीस रन, क्योंकि अट्ठाईस बना चुकी अब ये अपडेट नहीं है। यशस्वी जायसवाल यहाँ पे दूसरे नंबर पर है 625 के साथ में, और डी कॉनवे यहाँ पे देख सकते हैं चौदह चौदह मैच खेले इसमें तिरपन की ओर से पाँच सौ पचासी रन, और शुभमन गिल ने तेरह मैच खेले अड़तालीस के ओर से पाँच सौ छिहत्तर रन, विराट कोहली ने तेरह मैच खेले चौवालीस के औसत से पाँच सौ अड़तीस रन, और इनका शतक जोड़ लिया जाएगा तो छह सौ उनतालीस रन हो जाएँगे। विराट कोहली। मोहम्मद शमी विकेट कीपर की बात करते हैं दोस्तों तो विकेट सबसे ज्यादा टेकर बॉलर हैं मोहम्मद शमी, यहाँ पे तेईस तेईस एक एक विकेट और भी लिए हैं और तो इनके चौबीस चौबीस विकेट हो गए। युजवेंद्र चहल तीसरे नंबर पर इक्कीस विकेट के साथ, पीयूष चावला भी चौथे नंबर पर 20 विकेट के साथ में और तुषार देश पांडे 20 विकेट लिए हुए हैं। वरुण चक्रवर्ती ने 20 विकेट लिए हुए हैं। दोस्तों हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो यशस्वी जायसवाल ने 200 की स्ट्राइक रेट से 124 रन बनाए हुए हैं। कितने रन? 124 रन। वही बात कर लेते हैं, हेनरी क्लाइसन ने बनाए सनराइजर्स हैदराबाद के हैं। इन्होंने हाईएस्ट स्कोर बनाए 104 रन। वेंकटेश अय्यर ने भी 104 रन बनाए और पी प्रभ सिमरन सिंह ने 103 रन बनाए सूर्य कुमार यादव ने 103 रन बनाए। मतलब सभी ने शतक मार दिया हाई स्कोर में। विराट कोहली ने डबल सेंचुरी मार दी इस बार। दोस्तों यहाँ बात करते हैं वी वुड यहाँ पे बेस्ट बॉलिंग फिगर हैं और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे भुवनेश्वर कुमार का यहाँ पे इन्होंने पाँच विकेट लिया था। एम वुड ने चौदह रन दिए थे और इनके चार ओवर में इकोनॉमी तीन दशमलव पचास की है। और भुवनेश्वर कुमार की बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने पाँच विकेट लिए हैं, तीस रन दिए थे और इनकी इकोनॉमी साढ़े सात की है चार ओवर में। मोहम्मद शमी चार ओवर में ढाई, दो दशमलव पचहत्तर की इकोनॉमी, चार विकेट ग्यारह रन दिए थे। और एम मार्कंडे, मयंक मार्कंडे यहाँ पे चार विकेट में तीन दशमलव पचहत्तर की इकोनॉमी से चार दशमलव पंद्रह का एवरेज यहाँ पे खेले हुए। तो आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा कि आप लोगों में क्या कहना चाहते हैं, क्या आरसीबी यहाँ पे मैच जीतेगी या फिर यहाँ पे आप लोग बताइएगा कि ये मुंबई इंडियंस प्ले ऑफ़ में जाएगी, आप लोग कमेंट करिएगा। मेरे हिसाब से अगर आरसीबी यहाँ पे आज मैच जीती है तो पक्का आरसीबी ही प्ले ऑफ़ में आएगी। और दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि प्ले ऑफ़ का जो अभी तक समीकरण सही नहीं हुआ है, उसमें यही है कि हर एक टीम हर एक दिन जीतती जाती थी, हर एक दिन जीत रही थी, हर एक दिन हार रही थी। इसी वजह से जो इसको लग रहा था कि आज ये हार करके बाहर हो जाएगी, वही टीम जीत जाती थी और वो प्ले ऑफ़ के लिए प्रबल दावेदार हो जाती थी। तो काफी कंफ्यूजन था। प्ले ऑफ़ में और भी जितनी टीमें थी वो सभी बाहर हो चुकी हैं। सिर्फ और सिर्फ अभी पाँच टीम का टक्कर चल रहा है अभी, और एक दो घंटे बाद वो भी क्लियर हो जाएगी कि कौन सी टीम चार फाइनल हो जाएँगी। और क्योंकि चेन्नई गुजरात का तो पहला प्ले ऑफ़ मुकाबला भी तय हो गया है, बाईस तारीख को चलेगा। उसके बाद लखनऊ के साथ में या तो आरसीबी या फिर मुंबई इंडियंस का मुकाबला होगा, ये तय है, आप लोग मान लीजिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।